Hello everyone, welcome to Poonam's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मटर पालक की सब्ज़ी। हर बार मेथी मटर मलाई या फिर पालक पनीर की सब्ज़ी खाकर बोर हो चुके होंगे तो बनाइए इस तरह से मटर पालक की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी खाने में जितनी टेस्टी लगती है, बनाने में उतनी ही आसान है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही कम समय में हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले पैन को हम गर्म रख देंगे और उसमें डालेंगे आधा कप पानी। पानी जैसे ही गर्म होता है उसके अंदर हम डाल देंगे पालक। तो यहाँ पर मैंने एक बंच पालक का ले लिया है, जिसे अच्छे से मैंने धो लिया और उसके डंडल निकाल कर साफ़ कर लिया है। अब मैं इसके अंदर डाल देती हूँ चार से पाँच हरी मिर्च। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं, हरी मिर्च की क्वांटिटी को उतना कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसे लीड लगा कर रख देंगे दो मिनट के लिए। तो यहाँ देखिए दो मिनट हो चुके हैं, पालक भी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हम कर देंगे फ्लेम को ऑफ़ और इसे कर लेंगे हम ठंडा। जैसे ही पालक ठंडी हो जाती है, हम इसे पीस लेंगे। गरम गरम पालक को हमें पीसना नहीं है। तो अब हम रख देते हैं पैन को साइड में पालक को ठंडा होने के लिए। जब तक मैं ले लेती हूँ एक मिक्सर का जार, उसके अंदर मैं डाल देती हूँ तीन बड़े प्याज। यहाँ पर मैंने तीन बड़े प्याज को मोटे मोटे पीसेस में काट लिया है और अब हम इसका पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ देखिए बहुत ही फाइन हमने इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। तो अब ये हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल के अंदर। तो यहाँ प्याज तो तैयार है। इसी जार के अंदर हम टमाटर को भी पीस लेंगे। यहाँ पर मैंने तीन बड़े साइज़ के टमाटर को मोटे मोटे पीसेस में काट लिया है। अब हम इसकी भी प्यूरी बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ देखिए टमाटर भी बहुत ही अच्छे से पीस कर तैयार है। तो अब इसे भी हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल के अंदर। और अब हम चलते हैं पालक की तरफ़। तो इसी पॉट के अंदर हमने पालक भी डाल दिया है। पालक बहुत ही अच्छे से ठंडा हो चुका है और हरी मिर्च और पालक को हम एक साथ मिक्सर में पीस लेंगे। तो यहाँ पर हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ देखिए बहुत ही फाइनली हमने पालक को पेस्ट बनाकर ले लिया है। तो चलिए अब एक बार इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। यहाँ पर हमने पालक, टमाटर और प्याज की प्यूरे बनाकर ले ली है। यहाँ पर मैंने लिए एक कप हरे मटर। अगर आप चाहो तो फ्रोज़न मटर भी ले सकते हो। तो चलिए अब फटाफट से सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने पैन के अंदर डाल दिया है वन फोर्थ कप ऑयल, यानी कि फोर टेबल स्पून हमने ऑयल डाला है। ऑयल जैसे ही गर्म होता है, इसके अंदर हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून शाह जीरा। यहाँ मैं डाल रही हूँ एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का। यहाँ पर हम डालेंगे दो तेज पत्ते। आप चाहो तो शाह जीरा की जगह पर सादे जीरे का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब हम ऑयल के अंदर डाल देंगे प्याज की प्यूरी को और अच्छे से इसे सौते करेंगे दो से तीन मिनट तक। फ्लेम को मैंने लो कर दिया और अब हम इसे गोल्डन होने तक सौते करेंगे। अब मैं इसके अंदर डाल देती हूँ जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो यहाँ पर मैंने half teaspoon ginger garlic paste डाल दी है।
जिंजर गार्लिक पेस्ट का जो कच्चापन होता है, इसे हमें निकालना है। इसके लिए अब हम इसे एक मिनट के लिए कंटिन्यू सौते करेंगे। उसके बाद मैं इसके अंदर डाल दूँगी टमाटर की प्यूरे। तो यहाँ देखिए एक मिनट हो चुका है। जिंजर गार्लिक का कच्चापन निकल चुका है, ऑयल भी रिलीज़ होने लगा है प्याज के अंदर। तो अब हम इसमें टोमेटो प्यूरी डालकर इसे अच्छे से कुक कर लेंगे। जब तक फिर से इसके अंदर ऑयल रिलीज़ ना हुए, जब तक हमें इसे कुक करते रहना है। दो से तीन मिनट के अंदर ही ये देखिए ऑयल रिलीज़ होने लगा है। तो अब हम इसके अंदर डाल देंगे पालक की प्यूरी और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कंटिन्यू चलाते रहेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। अब हम डाल लेंगे इसके अंदर बाकी के मसाले। तो यहाँ ले रही हूँ मैं वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर। अब हम इसके अंदर डालेंगे हाफ़ टी स्पून गरम मसाला या फिर आप किचन किंग मसाला भी डाल सकते हो। यहाँ ले रही हूँ मैं हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर। अब हम इसके अंदर डालेंगे नमक। नमक आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। सभी मसाले आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए जब तक हम इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। तो अब हम इसके अंदर डाल देंगे मटर। तो यहाँ पर मैंने एक कप मटर का इस्तेमाल किया है। आज जो मैंने मेजरमेंट बताया है, इससे आप छः लोगों के लिए सब्ज़ी बनाकर तैयार कर सकते हो। तो यहाँ पर मटर डालकर हमने एक बार मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे लिड लगाकर कुक करेंगे दो मिनट के लिए। तो यहाँ देखिए दो मिनट हो चुके हैं। सब्ज़ी को बहुत ही प्यारा सा कलर आया है और मटर भी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसके अंदर डाल देंगे मलाई। तो यहाँ पर मैंने घर की फ्रेश मलाई ले ली है आधा कप। आप चाहो तो यहाँ पर अमूल की फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हो। यहाँ पर आप क्रीम का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो उसकी जगह पर आप काजू के पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हो। 10 से 15 काजू को पानी के साथ भिगो लीजिए और भिगने के बाद उसका पेस्ट बनाकर इस सब्ज़ी में डाल सकते हो। उससे भी इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। मलाई डालने के बाद हम दो मिनट तक इसे कुक करेंगे ताकि जो मलाई का फ्लेवर है वो सब्ज़ी के अंदर आ जाए और बहुत ही अच्छे से ये ऑयल रिलीज़ करने लग जाए। तो यहाँ देखिए बहुत ही परफेक्टली हमारी सब्ज़ी बन चुकी है। ऑयल भी अच्छे से रिलीज़ हो चुका है सब्ज़ी के अंदर और बहुत ही खुशबू आ रही है बढ़िया सी। तो फटाफट से अब फ्लेम को हम कर देंगे ऑफ़ और इसे कर लेंगे सर्विंग बाउल के अंदर ट्रांसफ़र। तो कैसी लगी आपको हमारी आज की ये मटर पालक की सब्ज़ी, हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताना। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास ही में लगी बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.